हेलो एंड welcome. आप सभी ने सुना होगा जम्मू कश्मीर पुलिस कांस्टेबल के 4000 से भी ज़्यादा पोस्ट्स रेफर कर दिए गए हैं और जल्दी आपको देखने को मिलेगी, नोटिफिकेशन आउट होगी और 4000 प्लस पोस्ट्स जल्दी आउट होंगे, लेकिन आपको उस नोटिफिकेशन का वेट नहीं करना है। अगर आप इस एग्ज़ाम के लिए सीरियस है, अगर आपने सपना देखा है कि गवर्नमेंट जॉब लेना है और 4000 पोस्ट्स बहुत बड़ा नंबर है, तो आपको इस जॉब के लिए अभी से तैयारी स्टार्ट करनी है। नोटिफिकेशन के बाद तो सभी लोग तैयारी में लगते हैं, लेकिन अभी से कौन अपनी प्रिपरेशन को ट्रैक पे लाएगा वही सबसे ज़्यादा मैटर करेगा। आपको इस वीडियो में यह बताऊं कि हम POLITY के क्वेश्चंस कौन-कौन से आए थे पुराने पेपर कांस्टेबल के जो 2017 में हुआ था अक्टूबर में, वो डिस्कस आज के इस वीडियो में करेंगे। आज हमारा पार्ट वन है और इस सीरीज में हम पुराने पेपर जो कांस्टेबल के थे जे एंड के में, उसी का डिस्कशन लाएंगे अलग-अलग कंपोनेंट का। फिलहाल आपके सामने POLITY QUESTIONS के ही इस वीडियो में डिस्कशन होगा, उसके बाद और भी पार्ट्स आएंगे और अलग-अलग कंपोनेंट का डिस्कशन होगा। अगर आप कांस्टेबल या कोई भी पोस्ट की तैयारी करना चाहते हैं हमारे साथ, तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे लिखो अपने पोस्ट का नाम। जैसे कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हो तो कांस्टेबल लिखो, आपको 24 आवर्स के अंदर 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 इस बैच में ज्वाइन करा दिया जाएगा, जहां पे आपको, आपको सारी कोचिंग मिलेगी, videos, notes, tests, one shot videos, MCQ series, सब चीजें आपको वहां पे मिल जाएंगी। और सुनिए, फिर से कहना चाहूंगा, तैयारी को पहले से स्टार्ट करोगे तो अपने आप को जल्दी ट्रैक पे लाओगे। तैयारी के एक जो नोटिफिकेशन आएगी तो सभी लोग फिर तैयारी में लग जाते हैं, लेकिन कितना जल्दी आप अपने आप को तैयार करते हो, कितना जल्दी ट्रैक पे लाते हो, वो बड़ा मैटर करता है। अब आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जम्मू कश्मीर पुलिस कांस्टेबल का जो पेपर 2017 को हुआ, उसमें POLITY के कौन-कौन से क्वेश्चंस थे वही हम डिस्कस करेंगे। और इसी तरह आपको बाकी पार्ट्स भी मिलेंगे, इस सीरीज में बाकी पार्ट्स भी आएंगे, जो कि बाकी क्वेश्चन भी अलग-अलग टीचर आपके सामने डिस्कशन लाएंगे, ताकि आपको ये अंदाजा हो कि पुराना पेपर जो था किस लेवल का था, किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, किस तरह से JKP CONSTABLE में क्वेश्चंस पूछे गए थे, ताकि आप अपनी आने वाली तैयारी को थोड़ा सा ट्रैक कर सकोगे, थोड़ा सा आपको गोल जो है वो नजर आ जाएगा, आपका मकसद थोड़ा सा, आपका रास्ता थोड़ा सा इजी लगेगा जब आप सिलेबस देखते हैं और जब आप पुराना पेपर देखते हैं। ये दो मैटर करते हैं आपकी तैयारी के दिशा के, के लिए, किस तरह से आपको तैयारी करनी है। चलिए फिलहाल हम डिस्कशन करेंगे और आपकी डिटेल्ड लेक्चर सीरीज किस तरह से कांस्टेबल की चलेगी उसके लिए आपको अलग से वीडियो आ जाएगा। और हमारे इस JK Civil Services platform पे आप अगर जुड़ेंगे तो आपकी पूरी कांस्टेबल की कोचिंग करा दी जाएगी। तो जितना हो सके जेके सिविल सर्विस प्लेटफॉर्म पे जुड़िए, क्योंकि हमने अलग-अलग एग्जाम्स में बहुत ही नंबर ऑफ सिलेक्शंस दिए हुए हैं, बहुत सारे टॉपर्स यहां से निकले हैं, हमारे पास बहुत एक्सपीरियंस्ड फैकल्टी है और अलग-अलग 10 साल, 12 साल, 14 साल तक उन्होंने पढ़ा हुआ है, वो आपसे बेहतर जानते हैं कि किस तरह से आपको तैयार करना है। तो जुड़िए फिलहाल जेके सिविल सर्विस प्लेटफॉर्म पे। फिलहाल इतना ही आप कीजिए, आगे का हम आपको बता देंगे अलग वीडियोस में। आज जो हमारा जो डिस्कशन रहेगा पॉलिटी पे, पॉलिटी के क्वेश्चंस ही आपके सामने मैं लाऊंगा, आप बता देना इनका आंसर क्या है। आपके सामने पहला क्वेश्चन है, minimum voting age in India is. बताइए इस सवाल का जवाब, इंडिया में मिनिमम वोटिंग एज कौन सी है? मिनिमम वोटिंग एज 18 साल है। 18 इयर्स के अगर आप हो और उसके ऊपर अगर आप हो 18 इयर्स और एबो, आप वोट डाल सकते हो इंडिया में। लेकिन अगर सेम टू सेम क्वेश्चन 1988 से पहले पहले आया होता, 1988 से पहले पहले जो इंडिया में मिनिमम वोटिंग एज थी वो 21 इयर्स थी, तो 1988 से पहले पहले अगर ये सवाल आता तो आपको शायद 21 इयर्स लिखना पड़ता। लेकिन 1988 के बाद, 1988, 1988 के बाद क्या हुआ? 1988 के बाद वोटिंग एज, एज को रिड्यूस किया गया, 3 साल से नीचे किया गया और 18 इयर्स रखा गया। 18 इयर्स वोटिंग एज चल रही है 1988 के बाद और अभी 2024 है, अभी तक यही वोटिंग एज है। ये आपको मैं बताऊं 1988 में ऐसा क्या हुआ, अगर ये सवाल आए, सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट हुआ 1988 में, तब जाके ये वोटिंग एज को रिड्यूस किया गया 3 साल से। अगर ये भी सवाल आए, ये अमेंडमेंट, अमेंडमेंट का मतलब होता है चेंज आना, और ये अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में कौन से आर्टिकल में आया, अगर ये सवाल आया, ये जो सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1988 है, इसने कौन से आर्टिकल में अमेंडमेंट लाई? आर्टिकल 326, याद रखना। आर्टिकल 326 में ये चेंज आई, अमेंडमेंट आई। आर्टिकल 326 पहले बोलता था 21 साल की एज है, लेकिन 1988 में जब ये अमेंडमेंट हुआ सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट, तो आर्टिकल 326 में चेंज किया गया, 21 इयर्स को हटा के 18 इयर्स रखा गया। तो सवाल अगर मैं आपसे पूछूं, ओरिजिनली जब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बना, ओरिजिनली जब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बना, अच्छा या ऐसे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 326 जो पहले बोलता था वो कितना वोटिंग एज बोलता था? 21 इयर्स। 1988 में ऐसा क्या हुआ कि वोटिंग एज को कम किया गया? अमेंडमेंट आई। कौन सी अमेंडमेंट आई? सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1988। इसने क्या किया? इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 326 को चेंज लाई। आर्टिकल 326 को हटाया नहीं, हटाया नहीं, चेंज लाई, चेंज लाई। इसमें क्या चेंज लाई? 21 से वोटिंग एज रिड्यूस किया गया 18 इयर्स। ठीक है, अब हम आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
मैं डायरेक्टली करूंगा डिस्कशन आपका सिर्फ और सिर्फ पॉलिटी पे, और आपके सामने ये पॉलिटी का और एक क्वेश्चन है। <clears throat> ये पीडीएफ अगर आपको चाहिए हमारी एप्लीकेशन पे मिलेगी, हमारी टेलीग्राम पे मिलेगी, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में होगा, ठीक है। ओके, अच्छा, which of the following word does not figure in the preamble of the Indian constitution? बताइए इसका सही जवाब क्या है। Preamble of Indian constitution, Indian constitution का प्रियम्बल पता है क्या है? प्रियम्बल होता है कॉन्स्टिट्यूशन का इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन, प्रियम्बल का मतलब होता है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का इंट्रोडक्शन। और उसी इंट्रोडक्शन में, उसी प्रियम्बल में कौन सा वर्ड नहीं है? उसमें सॉवरेन है, डेमोक्रेटिक है, सोशलिस्ट है, लेकिन वेलफेयर नहीं लिखा है प्रियम्बल में कहीं पे भी। अगर आपने प्रियम्बल देखा होगा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, वहां पे लिखा है इंडिया जो है वो सॉवरेन है, we the people of India have solemnly resolved to constitute India into, ऐसे लिखा है ना। आप उन बातों पे ध्यान ना दो फिलहाल, वो मैं डिटेल में जब आपको पढ़ाऊंगा आपको सारी चीजें टिप पे याद रहने वाली है। लेकिन फिलहाल इतना ही याद रखो, प्रियम्बल में मोटे मोटे वर्ड कौन से है? Sovereign, socialist, secular, democratic, republic, ये पांच वर्ड याद रखना, ये है प्रियम्बल के ऊपर ही, मतलब नेचर ऑफ प्रियम्बल ही है ये। फिर उसके अलावा कुछ और वर्ड्स हैं, कुछ, कुछ और की वर्ड्स हैं, ये पांच याद रखना, sovereign, socialist, secular, democratic, republic, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद और कुछ है, जैसे जस्टिस है, जैसे लिबर्टी है, जैसे इक्वालिटी है, जैसे फैटर्निटी है, फैटर्निटी है, फैटर्निटी, फैटर्निटी, ये वर्ड्स हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट प्रियम्बल में है, पता है क्या है? Date of adoption of Indian constitution, 26 November 1949, 26 नवंबर 1949, ये डेट दिया गया है प्रियम्बल में। ये कौन सा डेट है? जब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को एडॉप्ट किया, इनैक्ट किया, एनफोर्स नहीं। एनफोर्स तो 26 जनवरी को हुआ, जो आप रिपब्लिक डे मनाते हो, वो 26 जनवरी वाला एनफोर्समेंट डे नहीं, इनैक्टमेंट वाला डे, एडॉप्शन वाला डे, 26 नवंबर 1949। ये, ये बस, ये बस प्रियम्बल में है। प्रियम्बल में कौन कौन सा वर्ड है? Sovereign, socialist, secular, democratic, republic. फिर और कौन, ये तो नेचर ऑफ प्रियम्बल है। फिर कुछ और कुछ नीचे ना ऑब्जेक्टिव्स है, जैसे जस्टिस है, लिबर्टी है, इक्वलिटी है, फ्रेटर्निटी है, ठीक है ना, यूनिटी एंड इंटीग्रिटी है। लेकिन और एक इंपॉर्टेंट बात जो है, सबसे इंपॉर्टेंट वो है, प्रियम्बल में डेट ऑफ एडॉप्शन भी दिया है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का डेट ऑफ एडॉप्शन भी दिया है प्रियम्बल में, 26 नवंबर 1949। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मैं चलता हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, अ, पॉलिटी का क्वेश्चन नंबर 6। कोई भी बात अगर आपको रखनी है नीचे कमेंट सेक्शन में बता दो, ठीक है। आपके उस कमेंट सेक्शन पे जो जो सवाल होगा आपका वो हम आगे एक छोटे वीडियो में डिस्कस भी करेंगे, ताकि आपके क्वेश्चंस का जवाब भी हम एक छोटे वीडियो में देंगे। तो अपना कमेंट आप नीचे रख सकते हैं, जो भी कांस्टेबल वाले, कांस्टेबल वाले स्टूडेंट्स हैं। The first home minister of independent India was, बताइए पहला होम मिनिस्टर। आज का होम मिनिस्टर पता है सबको, Current, current, current home minister, current home minister, C, C मतलब करंट होम मिनिस्टर। आज का होम मिनिस्टर पता है सबको कौन? अमित शाह। यही है ना अमित शाह। अभी जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं वीडियो फरवरी, एंडिंग फरवरी 2024, तो अभी तो अमित शाह ही है। अभी आगे इलेक्शन होंगे तो आगे पता चलेगा, लेकिन अभी करंट होम मिनिस्टर कौन है इंडिया का? अमित शाह। लेकिन पहला होम मिनिस्टर, यह सवाल आपके कांस्टेबल में आया था, पहला होम मिनिस्टर कौन था इंडिपेंडेंट इंडिया का? इंडिपेंडेंट इंडिया का सरदार वल्लभ भाई पटेल। और यह पहला होम मिनिस्टर था। अगर यह सवाल आए आपको, मुझे बताइए जरा, आपसे पूछता हूं, पहला डिप्टी, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर कौन था? पहला डिप्टी प्राइम मिनिस्टर कौन था? तो याद रखना, पहला डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी सरदार वल्लभ भाई पटेल ही था। पहला होम मिनिस्टर भी सरदार वल्लभ भाई पटेल ही था। अगर मैं आपसे आप पूछूं आज का डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बोलो, आज का होम मिनिस्टर आपको पता है अमित शाह, लेकिन आज का current, current, current deputy prime minister अगर आए, आज का डिप्टी प्राइम मिनिस्टर मुझे बोलो कौन है, आपके दिमाग में अमित शाह चल रहा होगा, लेकिन नहीं, कोई नहीं है आज डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, क्योंकि 2004 के बाद बाद ये पोस्ट को फिल ही नहीं किया गया, ये पोस्ट को वैकेंट रखा गया। 2004 के बाद बाद ये डिप्टी प्राइम मिनिस्टर वाला पोस्ट वैकेंट है। हाँ, 2004 से पहले एल की, एल के आडवाणी साहब जो लास्ट थे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर 2004 से पहले पहले, ठीक, या 2004, 2004 के बाद खत्म किया गया इसको, वैकेंट है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मैं आता हूं, ठीक है। बाकी का डिस्कशन हम तो लेक्चर सीरीज में ही करेंगे ना, आप टेंशन ना लीजिए। और ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दी जाएगी, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, ठीक है ना। ओके, फिलहाल इतना ही, बाकी बहुत सारी और बातें हैं जो मुझे आपको कहनी है, लेकिन फिलहाल तो बस हम चाहेंगे कि हम सिर्फ यहां पे क्वेश्चन का ही डिस्कशन करें। Who was the Chief Justice of Supreme Court of India? Chief Justice of Supreme Court of India कौन था? अच्छा अच्छा अच्छा, ये सवाल जो है ना, who is the, sorry was नहीं लिखा है, फर्स्ट, अगर फर्स्ट चीफ जस्टिस लिखा होता तो बड़ा इजी होता हमारे लिए, लेकिन अब सवाल है who is the Chief Justice of Supreme Court of India. और यह सवाल कब आया? कांस्टेबल में। कांस्टेबल का एग्जाम कब हुआ? 2017 में। अब मसला है 2017 के हिसाब से ही आपको इस सवाल का आंसर देना है। अगर यह सवाल आ जाता तो आज जो हमारा है वो है करंट चीफ जस्टिस, वो तो इन चार ऑप्शंस में है ही नहीं। आज जो है, अगर मैं आपको बोलूं आज बताएं मुझे प्रेजेंट का, प्रेजेंट का या करंट का, प्रेजेंट का chief justice of India, chief justice of India बताए, वो आज तो है, वो चार ऑप्शंस में है ही नहीं। D Y Chandrachud, Chandrachud, C H A N D R A C H U D, C H U D, okay. तो present chief justice of India है डी वाई चंद्रचूड़ प्रेजेंट, जो कि नवंबर 2022 के बाद बाद अभी भी चल रहा है। नवंबर 2022, 2022 लिखता हूं मैं, नवंबर, एन, एन नवंबर, नवंबर 2022 के बाद बाद अभी यही है chief justice of Supreme Court of India.
लेकिन ये सवाल 2017 में आया है, वो भी अक्टूबर में एग्जाम हुआ ना कांस्टेबल का, अक्टूबर 2017 में तब आया। तो आपको तब के हिसाब से इसका जवाब देना है। और तब जो chief justice of Supreme Court of India था वो था जस्टिस दीपक मिश्रा। तब के एग्जाम के लिए यह सही जवाब था, क्योंकि दीपक मिश्रा उन्हीं दिनों न्यूज में चल रहा था काफी ज्यादा। क्यों? क्योंकि उन्हीं दिनों बना था, एग्जाम से दो महीने पहले वो बना था। तो इससे आपको अंदाजा होगा, आपको तैयारी करनी है, करंट अफेयर को भी दिमाग में रखना है, पॉलिटी हो, इकोनॉमी हो, ज्योग्राफी हो, कुछ भी हो, करंट अफेयर से सवाल बहुत कनेक्शन से आते हैं। तो 2017 अगस्त में ही यह बना था दीपक मिश्रा, 2017 अगस्त में, और 2017 अक्टूबर में सवाल पूछा गया दो महीने बाद ही। ओके, तो कहने का मतलब एक कहीं ना कहीं यह करंट अफेयर से भी था और polity Supreme Court of India से भी था। ओके, अब ये तो ठीक है। जरा मैं आपसे एक सवाल पूछूं, आज का अगर आएगा तो डीवाई चंद्रचूड़, अगर ऐसा सवाल आज होगा तो डीवाई चंद्रचूड़ जहां ऑप्शन में होगा वो आप करेंगे। लेकिन जरा मैं आपसे सवाल पूछूं, एक सवाल पूछूंगा, ज्यादा नहीं। पहला अगर आए, who was the first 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 chief justice of India, पहला फर्स्ट, तब आपको आंसर देना है। बताइए first chief justice of India, मैं अभी लिख ही रहा हूं, नाम नहीं बोलूंगा, आपको याद आ गया होगा। आ, आपको मैंने कहीं ना कहीं यह पढ़ा हुआ है, Hira Lal, Hira Lal Kania, Hira Lal Kania, chief justice of Supreme Court of India, यह पहला था। ठीक है, यह भी आपको याद रखना था। अगर सवाल आए पहली, जरा मैं आपसे सवाल पूछूं, पहली फर्स्ट, मैं देखता हूं आप में से कौन जवाब देगा, मुझे नहीं लगता कोई दे सकता। अरे मजाक कर रहा हूं, आप तो बड़े इंटेलिजेंट हो, लेकिन दे दो जरा जवाब। First female chief justice of India कौन थी, जरा बताइए, बताइए, बताइए। कोई नहीं अभी तक इंडिया की हिस्ट्री में कोई chief justice of chief justice of India बोलो या chief justice of Supreme Court of India बोलो, एक ही बात है। अभी तक कोई भी female chief justice of Supreme Court of India या चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया नहीं बनी है। अब आपके दिमाग में होगा फातिमा बीवी, आपके दिमाग में होगा फातिमा बीवी। फातिमा बीवी जो है वो सुप्रीम कोर्ट की जज बनी है, पहली जज बनी है, पहली जज बनी है। चीफ जस्टिस नहीं, चीफ जस्टिस होता है जजों में टॉप वाला जज, चीफ वाला जज, इसको चीफ बोलते हैं, चीफ जस्टिस, चीफ जज, सबसे ऊंचा जज। लेकिन फातिमा बीवी बनी है सुप्रीम कोर्ट की, सिंपल वो जज बनी है, फर्स्ट फीमेल जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट फातिमा बीवी। लेकिन first female chief justice of Supreme Court या chief justice of Supreme Court of India या चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन थी? कोई नहीं। अब सुनो, in line in line in line है 2027 में बनने जा रही है, इन लाइन है ये, अभी बोला जा रहा है कि 2027 का डेट रखा गया है और first female chief justice of Supreme Court of India बनेगी। कौन बताइए कौन? Nagarathna, N A G A R A T H N A, Nagarathna, ठीक है, नागारत्ना। ओके, चलिए यहाँ तक तो क्लियर हो कि शायद आप बोर भी हो गए होंगे। मैं जल्दी जल्दी कोशिश करूँगा ख़त्म करने की, नहीं तो आप बोलेंगे कि सर इतना टाइम सिर्फ पॉलिटी पे, अरे हमें इतना नहीं पढ़ना, हमें आगे सिलेबस कराइए। वो मैं डिटेल में आपको कराऊंगा, आप टेंशन ना लो। जब मैं आपकी लेक्चर सीरीज स्टार्ट करूंगा और हमारा सारा टीम जब आपकी लेक्चर सीरीज स्टार्ट करेगी, आपको मज़ा आ जाएगा, आपको मज़ा आ जाएगा। और सुनिए, आपके सामने क्वेश्चन है, the tenure of a member of Rajya Sabha is. Rajya Sabha का मेंबर कितने साल के लिए उसकी टर्म होती है? जब कोई राज्यसभा का मेंबर बनता है कितने सालों के लिए वो रहता है राज्यसभा का मेंबर? छह सालों के लिए टेन्योर है, टर्म है मेंबर ऑफ राज्यसभा। अगर सवाल आता लोकसभा के लिए बताइए कितने साल है, तो बताइए पांच साल है लोकसभा के लिए। अगर सवाल आता आप बताइए जे एंड के में, जे एंड के में as per J and K reorganisation act या 2019 के बाद या अभी जो जे एंड के लेजिस्लेटिव असेंबली बनी उसके हिसाब से जे एंड के में लेजिस्लेटिव असेंबली का बताइए टर्म क्या है, कितने सालों के लिए मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली बनता है, एमएलए। जो इसके मेंबर होंगे उनको बोलते हैं MLA, member of legislative assembly. तो जे एंड के में लेजिस्लेटिव असेंबली जो, जो है एलए मतलब लेजिस्लेटिव असेंबली, जे एंड के में लेजिस्लेटिव असेंबली जो है ना, बताइए कितने साल है, इसमें भी पांच ही साल है, फाइव ईयर्स ही है। अगर सवाल आए बताइए जे एंड के में लेजिस्लेटिव काउंसिल में कितने साल तक मेंबर बनेंगे, मेंबर कितने साल तक टेन्योर है, टर्म है J and K legislative council, बताइए। अभी जब J and K legislative council बनेगा या J and K reorganisation act के बाद की बात कर रहा हूं, अभी की बात कर रहा हूं, अभी ना ही लेजिस्लेटिव असेंबली बना और ना ही लेजिस्लेटिव काउंसिल बना। और एक बात बताऊं, बताइए बताइए कितने साल है, जरा मैं देखना चाहता हूं आप इसका सवाल का जवाब क्या देंगे। आपके दिमाग में बहुत कुछ चल रहा होगा, लेकिन इसका सवाल का जवाब कुछ ही नहीं है क्योंकि यह सवाल ही गलत है। जे एंड के में लेजिस्लेटिव काउंसिल को एबॉलिश किया गया as per J and K reorganisation act 2019। J and K legislative council जो पहले चल रहा था वो तो खत्म हो गया 2019 में जब जे एंड के यूटी बना। तो अब तो ये सवाल का कोई मतलब ही नहीं बनता। हमारे बस ये दो ही मतलब के थे, बता दिया मैंने आपको। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो हम आगे बात करते हैं। ज़रा मैं एक सवाल पूछूं कि नहीं पूछूं? टोटल मेंबरशिप इसके में कितने हैं? 250। अभी जे एंड के के पांच मेंबर्स इसमें नहीं है, तो अभी 245 है। ज़रा मैं नहीं पूछूंगा आपको सवाल, जब मैं आपको ये डिटेल कराऊंगा तब कराऊंगा, ऐसे तो फिर आप कंफ्यूज हो जाएंगे। बहुत ज़्यादा नॉलेज से भी कभी कभी कंफ्यूज होता है क्योंकि अभी आप तैयारी स्टार्ट ही कर रहे हो। जो हमारे पुराने बच्चे हैं वो तो बहुत अच्छा, उनको मज़ा आ रहा होगा, और ख़ासकर जिन्होंने जिनको ऑलरेडी हमने बहुत बार ये चीज़ें पढ़ाई हैं उनको तो बड़ा ईजी लगता होगा। Who is known as the supreme commander of the Indian armed forces?
Who is known as the supreme commander of the Indian armed forces? इस सवाल का जवाब बताओ। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इसका आंसर है। आपको बताऊं, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के नाम पे ही सारी चीजें होती हैं। यही है, यही है supreme commander of Indian armed forces, यही है। और अगर सवाल आए पहला प्रेसिडेंट कौन था, फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन था, राजेंद्र प्रसाद। और राजेंद्र प्रसाद ही longest serving president of India है, सबसे लंबे समय तक यह प्रेसिडेंट रहा था। कितने सालों तक, नीचे कमेंट सेक्शन में बताना। First president of India RP Rajendra Prasad. Current president of India या प्रेजेंट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, आज का प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया बताइए, बताइए आज का president of India Draupadi Murmu. Draupadi Murmu, Draupadi Murmu के बारे में खास बात बताऊं, एक दो लाइनें बताऊंगा। द्रौपदी मुर्मू जो है पहली, पहली, पहली ट्राइबल प्रेसिडेंट है। ये फीमेल है ना, तो पहली फीमेल ट्राइबल प्रेसिडेंट है जो ट्राइबल कम्युनिटी को बिलोंग करती है। और ये पहली ऐसी प्रेसिडेंट है जो बॉर्न हुई, जिसने जन्म लिया आफ्टर इंडिपेंडेंस। पहली प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जिसने जन्म लिया, बॉर्न हुई है आफ्टर इंडिपेंडेंस, द्रौपदी मुर्मू ही। पहली ट्राइबल कम्युनिटी से बिलोंग करती है, ट्राइबल जो आप शेड्यूल ट्राइबल सुनते हो, SC, SC category, ST category, sorry ST category, पहली ट्राइबल कैटेगरी, पहली ट्राइबल प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू, ठीक है। अच्छा, पहला president Rajendra Prasad, longest serving president वही जनाब राजेंद्र प्रसाद ही। अच्छा, प्रेसिडेंट के नाम पे ये सारी चीजें होती है, लेकिन असल में पता है कौन है सुप्रीम कमांडर पीछे? असल में प्राइम मिनिस्टर है। आपके दिमाग में होगा सर प्राइम मिनिस्टर तो सारी चीजें करता है, करता है, लेकिन पेपर पे, पेपर पे प्रेसिडेंट ही लिखा होता है। फॉर्मल हेड है ये, ये सामने यही होता है, इसी के नाम पे सा-, सारी चीजें होती है, पेपर पे यही होता है, लेकिन ये खुद कुछ नहीं करता प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के एडवाइस पे, उसी के कहने पे ही ये सारी चीजें करता है, जो कि आगे हम बताएंगे आपको, ठीक है ना। ओके, अब है आपके सामने 48। देखो पॉलिटी से बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं, पॉलिटी से बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं। अब है आपके सामने 48 question. The United Nations Security Council has कितने परमानेंट मेंबर? बहुत आसान है, 5 परमानेंट मेंबर। जरा कौन कौन से बताओ? यूएसए और बताओ, रशिया और बताओ, चाइना और फ्रांस और यूके, एफआरएनसी। ये 5 है permanent United Nation Security Council के मेंबर्स। ओके, ये 5 और फिर 10 है नॉन परमानेंट मेंबर्स। मैं थोड़ा जल्दी चलता हूं। ओके, उसके बाद है forty ninth question, Telangana was carved out of, Telangana किस से बना? आंध्र प्रदेश से बना। कब? 2 जून 2014 में। कैसे? जब आंध्र प्रदेश रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट हुआ 2014 का। रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट जे एंड के में भी हुआ, जे एंड के रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट बताइए 2019 में हुआ, लास्ट 2019 में हुआ, जिसमें जे एंड के और लद्दाख अलग हुआ, और ये अगस्त में हुआ, अगस्त में। लेकिन सबसे लास्ट में जे एंड के में कहां, सॉरी, सबसे लास्ट में इंडिया में कहां चेंज आई है? सबसे लास्ट में ये तेलंगाना नहीं बना, तेलंगाना स्टेट सबसे लास्ट बना।
सबसे लास्ट आपके दिमाग होगा कि मतलब सबसे आखिर पे, ये तो 2014 में तेलंगाना हुआ, आपके दिमाग में होगा जे एंड के, लेकिन नहीं, 2019 में और एक चेंज आई इंडिया में, Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu reorganisation act या मर्जर एक्ट उसको बोला जाता था, खासकर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट, मर्जर एक्ट 2019 दिसंबर में हुआ, 2019 दिसंबर में हुआ। तो जे एंड के वाला अगस्त में रीऑर्गेनाइजेशन हुआ, Daman and Diu and Dadra and Nagar Haveli 2019 में ही हुआ, लेकिन दिसंबर में। तो सबसे लास्ट में यही Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu, इन दो का क्या, इन दो यूनियन टेरिटरीज को ये अलग-अलग थी 2019 दिसंबर से पहले, लेकिन उनको फिर मर्ज किया गया। चलिए इतना क्लियर है ना, आगे करता हूं आगे बात, आपके फिफ्टी फोर्थ क्वेश्चन है आगे, ये बताइए Lok Sabha is also called as, Lok Sabha को और क्या बोला जाता है? लोअर हाउस, लोअर हाउस, क्योंकि अपर हाउस जो है, अपर हाउस राज्यसभा को बोला जाता है, और राज्यसभा को अपर हाउस भी बोला जाता है और काउंसिल ऑफ स्टेट्स भी बोला जाता है। ये तीन नाम, council of states, upper house या राज्यसभा, ये तीनों के तीनों नाम राज्यसभा के ही है ना, है ना, अपर हाउस के हैं। लेकिन लोकसभा का नाम है लोअर हाउस, या कभी इसको बोला जाता है हाउस ऑफ पीपल भी। तो लोकसभा के तीन नाम हैं, लोकसभा, लोअर हाउस और हाउस ऑफ पीपल, और एक नाम है बता दो नीचे डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में। अच्छा, इतना क्लियर है। अब हम आगे चलते हैं थोड़ा सा जल्दी, क्योंकि ये लंबा वीडियो हो जाएगा। अब है सेवेंटी नाइन्थ क्वेश्चन आपके सामने, कितने डिस्ट्रिक्ट है जे एंड के स्टेट में? तब स्टेट थे ना, <clears throat> तब 22 डिस्ट्रिक्ट्स थे, लेकिन अभी अगर ये सवाल आए अभी 22 नहीं है, और अभी ऊपर से स्टेट भी नहीं है जे एंड के, अब यूटी अगर सवाल आ जाए कितने districts, revenue districts J and K UT में है, तो आज है 20 डिस्ट्रिक्ट्स जे एंड के यूटी, क्योंकि लद्दाख में 2 डिस्ट्रिक्ट्स चले गए, लद्दाख के साथ 2 चले गए, लेह करगिल, और 20 डिस्ट्रिक्ट जे एंड के के साथ है, जे एंड के यूटी के साथ, ठीक है ना। तो आज है 20 डिस्ट्रिक्ट जे एंड के यूटी में। अब आगे चलते हैं हम, और आपका एटी एट्थ क्वेश्चन है जो आपका पॉलिटी से आया हुआ है, और वो क्या है, इंडिया जो है सेक्युलर स्टेट है। सेक्युलर का मतलब क्या है? सेक्युलर का मतलब है जब, जब जो गवर्नमेंट है, जो कंट्री है, जो <clears throat> state है, वो फेवर नहीं करती किसी पर्टिकुलर रिलीजन को, तो यहां पे इंडिया में किसी एक पर्टिकुलर रिलीजन को फेवर नहीं किया जाता। तो यही है इसका मोस्ट अप्रोप्रिएट सवा-, सवाल का जवाब, ठीक है, ओके। ओनली सिलेक्टेड रिलीजन नहीं, मेजॉरिटी कम्युनिटी वाला रिलीजन ही नहीं, फेवर नहीं, फेवर माइनॉरिटी वाले कम्युनिटी वाले रिलीजन को ही नहीं किया जाता इंडिया में। इंडिया में सबको फेवर किया जाएगा या सबको नहीं किया जाएगा, एक पर्टिकुलर को तो फेयर, फेवर नहीं किया जाएगा। हालांकि इस क्वेश्चन में थोड़ा फ्रेमिंग में थोड़ा गड़बड़ है, लेकिन नहीं, मोस्ट अप्रोप्रिएट आपका यही है, क्योंकि ऑप्शन से दूर पता चलता है फेवर्स नो पर्टिकुलर रिलीजन। हालांकि प्रियम्बल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा गया है, और सॉरी, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के स्टार्टिंग में ही आपने पढ़ा होगा कि इंडिया में जो सेक्युलरिज्म है ये पॉजिटिव सेक्युलरिज्म है, ये डेमोक्रेटिक सेक्युलरिज्म है, अलग तरह का सेक्युलरिज्म है, वो हम आपको बताएंगे लेक्चर सीरीज में।
आपके सामने और एक क्वेश्चन है, वो है eighty ninth question, which what is the current currency of Bangladesh? बताइए इसका करेंसी क्या है? ये तो आप बता सकते हैं, टाका। ये है करेंसी ऑफ बांग्लादेश। मुझे उम्मीद है कि आपको ये लेक्चर सीरीज़ जो है मदद दे देगी ज़रूर, क्योंकि आपको सबसे पहले अपने आप को ट्रैक पे लाना है, आपको देखना है जिस तरह से POLITY का DISCUSSION हुआ इसी तरह हर एक चीज़ का DISCUSSION करा दिया जाएगा। ठीक है, फिलहाल आपको क्या करना है, JK Civil Services platform के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ना है, क्यों-, क्योंकि वन स्टॉप सोल्यूशन यहीं पे है, क्योंकि यहाँ पे आपको videos, notes, tests, one shot videos, MCQ series, और यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने सिलेक्शन ली हुई है। सबसे ज़्यादा सिलेक्शंस आपको JK Civil Services पे मिलेंगी और मेजॉरिटी ऑफ द टीचर्स जो यहाँ पे है वो आपके 10 साल से ज़्यादा एक्सपीरियंसड है। वो टीचर्स जिन्होंने 10 साल से ज़्यादा एक्सपीरियंस जिनके पास है, किसी के पास 14 साल है, 15 साल है, 12 साल है, तो यहाँ पे आपको मेजॉरिटी ऑफ द टीचर्स जो है मेरे हिसाब से सारे आजकल के वो 10 साल से ज़्यादा एक्सपीरियंस वाले ही टीचर्स हैं। ठीक है, इस वीडियो में इतना ही बोलना था, मिलते हैं अगले वीडियो में।